आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, welcome to Doubtnut. आज का हमारा डाउट है, उसने बोला है for the given reaction A और प्लस बी, तो हमें कोई प्रोडक्ट दे रहा है, तो फॉलोइंग हमें डाटा गिवन है, जो इनिशियल कंसंट्रेशन है किसका, ए नोड का, यानी इनिशियल कंसंट्रेशन हमें बी का भी दिया है। मोर ओवर हमें क्या दिया है, रेट दिया है, इनके थ्रू जो रेट आएगा रिएक्शन का। तो हमें क्या करना है, बाद में फाइनल रेट कांस्टेंट निकालना है। तो रेट कांस्टेंट यहाँ पे क्या होगा इन चारों में से, तो हमें उस चीज़ का कैलकुलेट करना है। ओके ना देखो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले इस रिएक्शन को देखते हैं। तो देखो हमें जो डाटा गिवन है उस डाटा के हिसाब से हम लिखते हैं। तो हमने क्या अज्यूम कर लिया, लेट, क्योंकि सबसे पहले तो मुझे ऑर्डर निकालना पड़ेगा रिएक्शन का, तो मैं ऑर्डर निकाल लेता हूँ, तभी तो मुझे रेट कांस्टेंट का वैल्यू का पता चलेगा। तो देखो, अब देखो यहाँ पे क्या गिवन है, यहाँ पे मुझे लेट जो रेट मैंने जो कंसीडर किया है यहाँ पे, है ना, मैंने मतलब रेट मान लिया, मतलब अपनी तरफ से कंसीडर कर लिया रेट को according to the rate law expression, है ना। तो लेट रेट लॉ एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग हमें पता है रेट हमारा क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है to the molar concentration of the reactant with raise to some its power, है ना। और हमने एक कांस्टेंट आता है, इसको हमने बोलते हैं के कांस्टेंट। अब ए मैंने ले रखा है तो ए की कंसंट्रेशन मैंने ए को मैंने पावर मान लिया एक्स, यानी एक रेस्पेक्ट का जो ऑर्डर है वो मैंने एक्स मान लिया, और बी के जो रेस्पेक्ट में जो ऑर्डर होगा वो मैंने वाई मान लिया, ये मैंने कंसीडर किया। ओके ना, अब मुझे अगर एक्स और वाई की वैल्यू का पता चल जाए तो मुझे ये भी पता चल जाएगा कि इस रिएक्शन का ऑर्डर क्या होगा। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, रिएक्शन को रखेंगे। देखो हमें क्या दे रखा गिवन है, हमें इनिशियल कंसंट्रेशन ए और बी की गिवन है, उसी पे हमें क्या गिवन है, रेट गिवन है। तो रेट मुझे पता है, जैसे मैंने इसको मान लिया पहली इक्वेशन माना, तो दिस इज मेरी ये फर्स्ट इक्वेशन। फर्स्ट इक्वेशन में मैंने माना के और ए की, ए की कंसंट्रेशन कितनी थी गिवन है मुझे, 0.1 गिवन है। सिमिलरली मुझे बी की कंसंट्रेशन कितनी गिवन है, ये 0.1 गिवन है मुझे, है ना। और इसकी पावर क्या हुई यहाँ पे वाई, और इसकी पावर यहाँ पे हुआ एक्स, और ये मेरी क्या हो गई, फर्स्ट इक्वेशन हो गई। सिमिलरली अब देखो मुझे सेकेंड इक्वेशन के अकॉर्डिंग जो मुझे रेट गिवन है वो कितना गिवन है, 0.1, 0.1 इज इक्वल टू किसके बराबर, के के बराबर। ए की कंसंट्रेशन कितनी गिवन है, ए की कंसंट्रेशन गिवन है यहाँ पे ये 0.2, और जो मुझे बी की कंसंट्रेशन गिवन है वो कितनी गिवन है, 0.1 गिवन है। और इसकी पावर क्या होगी, एक्स, और इसकी पावर क्या होगी, वाई पावर होगी। मैंने किस इक्वेशन को क्या माना, सेकेंड इक्वेशन माना। सिमिलरली थर्ड में देखो यहाँ पे मुझे रेट कितना गिवन है, 0.05, 0.05 एंड इज इक्वल टू मैंने के एज इट इज रखा और मुझे ए की कंसंट्रेशन कितनी गिवन है, ए की कंसंट्रेशन मुझे गिवन है यहाँ पे ये 0.1 की पावर x, और मुझे y की कंसंट्रेशन गिवन है 0.2 की concentration y, and this is the third equation. ये मैंने थर्ड इक्वेशन माना। अब मैं क्या करता हूँ, इन तीन इक्वेशन को सोल्व करता हूँ। तो इन तीन इक्वेशन को देखो मैं कैसे सोल्व कर सकता हूँ। तो मैंने क्या किया, सेकंड को फर्स्ट से अगर मैं डिवाइड करूँ तो क्या फायदा होगा। देखो यहाँ पे ये 0.1 और 0.1 से कट जाएगा, वाई से वाई कट जाएगा, तो ओनली एक्स की टर्म बचेगी, के से के कट जाएगा और मुझे क्या मिलेगा। देखो अगर मैं क्या कर देता हूँ, सेकेंड को फर्स्ट से डिवाइड करूँ ताकि एक टर्म कट जाए, x या फिर y, दोनों कोई भी ऐसी तुम डिवाइड कर सकते हो। मैं किसको कर रहा हूँ, सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड कर रहा हूँ। जब मैं सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड कर रहा हूँ, this is 0.1 and this is 0.05, तो इसका मतलब इसको मैं जब डिवाइड करूंगा तो कितना आएगा, 2 एंड इज इक्वल टू, यहाँ पे k से k कट गया, ये वाला k से k कट गया, और हमारा पॉइंट, this is the, ये ऊपर जाएगा ना, ये जो सेकंड इक्वेशन है ऊपर जाएगी, तो दिस विल बी हमारा क्या होगा, ये होगा 2, और 2 की पावर क्या हो जाएगी, ये x हो जाएगी भाई, ऐसे ही तो होगा 2 की पावर x। अब ये 0.1 से 0.1 और y से y कट गया तो ये आया। अब देखो यहाँ पर हमारा ये 2 की पावर x है, यानी मैं कह सकता हूँ कि इनका दोनों का बेस सेम है, तो मैं इसका मतलब कह सकता हूँ इसकी पावर 1 है, तो इसकी पावर 1 है, तो इसका मतलब मैं ये भी तो कह सकता हूँ x की वैल्यू 1 है, हो सकती है। ओके, अब मुझे ये पता चल गया x की वैल्यू 1 है, यहाँ पे ये पता चल गया, मतलब जो x के रेस्पेक्ट, मतलब a के रेस्पेक्ट में जो ऑर्डर है वो क्या है, 1 ऑर्डर है। ओके ओके नाउ अब मैं क्या कर रहा हूँ, देखो मुझे पता है जो थर्ड है, थर्ड, थर्ड में मेरा x और मेरा फर्स्ट में x दोनों सेम है, तो x x कट जाएगा, और मैं अगर क्या करूंगा यहाँ से ये मेरा क्या होगा 2 टाइम्स हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, जो दू-, दूसरी इक्वेशन में मैं डिवाइड करता हूँ, मैं थर्ड से किसको डिवाइड कर देता हूँ, फर्स्ट से थर्ड को डिवाइड कर देता हूँ। जब मैं थर्ड से फर्स्ट को डिवाइड करूंगा, देखो 0.5 0.5 कितना आएगा यहाँ पे, 1 इज इक्वल टू, अब देखो यहाँ से ये x की टर्म कट गई, k से k कट गया, सिमिलरली यहाँ पे क्या आ गया, ये 0.2 और 0.2 टू से मैं किसको 0.1 को डिवाइड कर रहा था, तो यहाँ पे क्या आ गया, 2 आया, और 2 की पावर क्या होगी, y। अब देखो, अब किसी भी चीज की, आ, मतलब हमारा किसी भी चीज का आंसर 1 जब हो सकता है जब कोई भी नंबर की पावर कितनी हो, 0 हो। तो इसका मतलब अगर मान लो 2 की पावर 0 हो, तो ये 2 की पावर 0 किसके बराबर होगा, 1 के बराबर होगा। तो यानी मैं ये कह सकता हूँ जो मेरा y होगा वो किसके बराबर होगा, 0 के बराबर होगा। तो इसका मतलब मुझे क्या पता चल गया, मुझे x भी पता चल गया, मुझे y भी पता चल गया। तो क्या मैं ऑर्डर नहीं निकाल सकता? ऑर्डर मैं बहुत आसानी से निकाल सकता हूँ। तो देखो, या फिर मैं अब मुझे देखो किस तरह से रेट का पता चल गया है। तो अब देखो मुझे पता है रेट मेरा क्या था, रेट इज इक्वल टू था मेरा के, ए, ए की पावर क्या थी x, और इसकी पावर क्या थी बी की पावर थी वाई थी, ओके। तो क्या मैं ये नहीं कह सकता कि k is equal to A की पावर तो हो गई वन और b की पावर जीरो और b की power zero is equal to किसके बराबर होगा, वन के। तो इसका मतलब जो मेरा रेट होगा वो क्या होगा, k a की पावर वन। इसका मतलब ये हमारी क्या होगी, फर्स्ट ऑर्डर। अब देखो तुम क्या ऑप्शन से भी देख सकते थे कि ये जो मेरी रिएक्शन है वो फर्स्ट ऑर्डर रेस्पेक्ट में, क्योंकि जो हमारा फर्स्ट ऑर्डर की जो रिएक्शन होती है उसमें क्या होता है, उसका की की यूनिट सेकेंड इनवर्स होती है। तो अब देखो जैसे मैं क्या करूंगा यहाँ पे, अब मुझे क्या करना है, मुझे बताना है यहाँ पे एक के की वैल्यू क्या होगी रेट कांस्टेंट की। तो मैं कोई भी एक इक्वेशन पकड़ लेता हूँ। सपोज मैंने क्या किया, इस वाले इक्वेशन को पकड़ लिया, तो इस वाले इक्वेशन को अगर मैं पकड़ता हूँ तो this is point zero five and is equal to K, और ए की कंसंट्रेशन देखो यहाँ पे कितनी थी, ए की कंसंट्रेशन थी यहाँ पे 0.1 और इसकी पावर वन। तो अब मैं क्या करूँगा, इसको इससे डिवाइड करूँगा। तो जब मैं इसको इससे डिवाइड करूँगा तो what I will get, I will get 0.5 second inverse. तो ऑन सॉल्विंग जैसे तुम इसको सॉल्व करोगे तो जो मेरा k आएगा, मतलब k जो come out to be k is equal to किसके बराबर हो जाएगा, 0.5 second second inverse. Second inverse क्यों, क्योंकि जो हमारा फर्स्ट ऑर्डर है, क्योंकि मुझे यहाँ से पता चल गया, यहाँ से पता चला this is the first order reaction, और फर्स्ट ऑर्डर का जो रेट कांस्टेंट होता है उसकी जो यूनिट होती है वो सेकंड इनवर्स होती है। तो जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, हमारा फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट होगा। ना आंसर ये होगा, ना ये होगा, ना ये होगा। I hope आपको ये पूरा कंसेप्ट समझ में आया, ये वीडियो क्लियर हुई। Thank you so much for watching this.
Class 6-12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।